हेलो दोस्तों डेक्टनूर्स में आप लोग का स्वागत है और आज की डेक्टनूर्स शुरू करेंगे उससे पहले बखबख कर लेते हैं दोपयर के अंदर GEO AGM 2019 पर में एक वीडियो बनाया था जियो फाइबर, ब्रॉट्बेंड और 4K सेटप बॉक्से रिगारिंग जो भी आपको डाउट्स और क्वेरिस थी वो वीडियो आप देख लेना मैं आपको डेस्किप्शन कमेंट के अंदर लिंक दे दूँगा इस व बता हूँ, 20,000 लाइक्स कम्प्लीट करना है, तो लाइक कर देना, बहुत ही गर्म गर्म टेक्नूश लेकर आगया हूँ, और फटावट से आज की टेक्नूश शुरू करते हैं, तो पहले कबर की बात करेंगे, रियल्मी 5 से, जी हाँ, मैंने इंस्टेग्राम पर रियल्मी सीन्स और बहुत सारे चीज़ें वहाँ पर में डालता हूँ, तो आप जाके देख लेना, वैसे स्क्रीन पर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हैं रियल्मी 5 कोट कैमरे की कुछ सैंपल से, जो देखेंगे, आप बहुत ही बढ़िया तरीकिस आपको देखने को मिल रही तो आपको अच्छा लगाओगा, वैसी अच्छे अच्छे कंटेंट्स में आपको लोग के लिए लाता रहूँगा, उसके अलाबर रोस तो रियल्मी 5 प्रो यहाँ पर जो वो गीक बेंच पर लिश्ट हो चुका था, जी हाँ, गीक बेंच पर आ चुका है, जी हाँ, गीक पर रियल्मी 5 प्रो जो लिश्ट हो आए, उससे हमें पता चल रहा है, वैसे, आप मुझे कमेंट करके बते हैं कि आपको क्या लेखते है, रियल्मी 5 प्रो में कौन सा प्रॉसेसर होगा, वो आप मुझे ज़रू से कमेंट करके बता सकते है, और यहाँ पर दूस्तों लगे birds version 2i का price भी कुछ 500 रुपी के असपसी होगी तो यह सारे के सारी जीसे 20 अगस को ही निकलेगी बाहर तो अब क्या खास होगा 20 तारी को ही मैं आपको ज़रूस इसके बारे में बता दूँगा तो यहाँ पर दोस्तो Space X के CEO एलन मस्क ने ये बताया कि अगर इंसानों को मार्स पर बसना है तो वहाँ पर हमें nuclear bomb मानना पड़ेगा इंसान कैसे हो गए दुनिया के अंदर वैसे हम लड़ाए जगड़ तो कर ही रहे अब मार्स पर nuclear bomb मारने की बात हो रही नियूक करने की ये मैंनी कर रहा है ये officially एलन मस्क ने confirm किया 2015 से वो बोल रहे थे लेकिन 2019 में भी उनने यही बात करी मतलब अगर इंसान मार्स पर बसने की सोचेंगे तो nuclear bomb वहाँ पर मारना बहुत ज़रूर है ऐसा एलन मस्क ने बताया है उनने ने कहा कि हम एक ऐसी colony बनाएंगे आने वाल ये बहुत बड़ा प्लान चल रहा है उनका पता नहीं ये कैसे complete होगा मार्स पर nuclear दालके इंसानों को बसानी के प्लानी को लिए इसके बारे में मैंसे आपको क्या ख्याले इंटरेस्टिंग ख़बर है वैसे मज़ा आता है आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो ऑपो की हो चुगा अभी दोस्तों को जो कैमरे जो है उसके स्पेक्स यहां पर जो वह लीक होकर आ चुकी है और बताया है कि जो प्राइमरी के वर होगा वो 48 मेगा पिक्सल का होगा उसके लबाद 13 मेगा पिसल का आपको टेली फोटो सेंसर मिलेगा मतलब इसमें आपको 28 जूम दे दोस्तों मेरे पास 2-3 दिन में ये फोन आएगा तो 28 अगस को ही में आपको इसके बार में और भी जानकारी दे दूँगा और यहां पर दोस्तों लगे हातों वीवो भी कैसे रुकेगा भाई जब भाई कुछ अच्छा कर रहा है चार्चार कैमरे लेके आ रहा तो भाई ए एक चीस तो इतना तो में पता ही है कि ओपो और वीवो दोनों ना अकसर सेम तरीके की स्मार्टफोन लाते है बस उपर नीचे थोड़ा बहुत होता है बागे तो अल्मोस सेम ही होता है लेकि ताच्छुब के बाद तो यह है कि इन दोनों को मिला के ना इनका बड़ा वाई हो बखवास घटिया यह बोया माइक की वज़े से दो बार मैंने नया माइक मगवाया था फ्लिपकाट से दूसरे बार भी खराब हो गया और आप पता नहीं थोड़ा बुद जैसे-दैसे में चलवा रहा हो अगर आप यूटुबर है और इसकी प्लानिंग करें पर्चस कर होगा अनौस करते ही तहल का मज गया है तिवे जो है कि यह ब्रॉडबेंड यह जो कंपनी है वो लोग नहीं या पर अपना एक नया प्लान अनौस कर दिया 699 का 700 रुपे में 100 Mbps की स्पीट डेरे महीने का और 1TB का FUP मतलब बहुत ज्यादा होता आप कितना भी अच्छा लगता है यह सारी चीज़े देख के से लगता है कि भाई जी हो की जै हो तो यहाँ पर दोस्तो फ्लिपकार्ट के तरफ से काफी इंट्रेस्टिंग खबर आ रही है और फ्लिपकार्ट ने आज इंडिया में अपने मोबाइल एप के इंदर दो नए फीचर्स जो नहीं चाहिए सिर्फ एक आईडिय अगर आपके पास है फ्लिपकार्ट का तो आप जाके इसको यूज कर सकते हैं फ्लिपकार्ट का जो वीडियो से दोस्तों यह बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़े यहाँ पर आप जाके एमेज़न नेट्फिक्स में जैसे की जो वीडिय आती है आप अपने साब से देख सकते हैं और फिस आप जो आपको पसंद आता आप उस पर टैप करो आप उसको चाहिए पर्चेस कर सकते हैं तो जो एंगेजमेंट होगा वो एकदम क्रीटिव तरीके से वहाँ पर आपको मिलेगा तो वह भी बहुत एक अच्छा एक्स्प वाले प्रोसेसर आ सकता है और 64 मेगा पिक्सल का कैमरा भी देखने को मिलेगा वैसे आभी दोस्तों रेडमी 8 जी हां रेडमी 7 का सकसर रेडमी 8 टेना सर्टिफिकेशन पर देखा गया है जहां पर आप देखेंगे पूरी डिजाइन और थोड़े-बहुत स्पेक्स निकल क और पिछे इस बार इस बताया जारे कि आपको ग्लास बैक मिलेगा तो पिछे से थोड़ा सा कर्वड भी है जो कुछ इस तरह के का वैसे कौलकूम स्नैपडेगन वाला आपको प्रोसेसर मिलेगा और साथ में हाँ पर 5000 इमिज की बैटरी इस बार मिलेगी रेडमी 7 में आप आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यह मत दोस्तों नोकिया की तरफ से खाबर आ रही है और नोकिया का 6.2 बताया जाना था कि इंडिया में ऑगस्ट के महिने में लाउंच होगा लेकिन आदे सी जादा तो ओगस्ट जा चुका है अभी शायद से सब्टेंबर की फर् इंटारी की पीछे आप देखिंगा आपको ट्रिपल क्यामरे का कटाउट डिक रहा हो फिंगर्पिंट स्कैन का कटाउट मिल रहा है कुछ इस तरी का है दो अलगले कलर से और दोस्तों वैसे बता रहो तो यह वही सिम स्मार्टफोन होगा जो एप्रिल के महिने में चायना नोकिया एक सेवेंटी बनके गया था उसी का रिब्रैंडेड वर्शिन बनके वो इंडिया में आएगा और स्नैप्डेगन शिक्सिक्टी वगरा की जैसे बोलरी प्रोसेजर हो सकता है इंडिया मार्केट के लिए पता नहीं दोस्तों उसके अलबाग क्या खास होगा ऑनिस स्मार्टफोन 2020 में जो आएगी A21 से लेकि A91 तक और जो A91 हो उसमें तो 108 मेगा पिक्सल वाला कैमरा मतब कमाल होने वाला है तो M सिरीस कैसे पीछे रह सकता है भाई M सिरीस में भी M21 से लेकि M41 की कुछ डीटेल्स सामने आईए ये भी शुदान शूंबोरों ने हमारे साथ शेर किया है उन्हें इसा बता है कि M21 ये लीक है जहाँ पर आप देखेंगे इसमें Exynos 9609 वाला प्रोसेसर होगा ये नया प्रोसेसर है और इसमें 24 मेगापिसल का आपको प्राइमरी कैमरा और 5 मेगापिसल का डूल मतब डूल कैमरे के साथ में आपको मिलेगा और उसके अलावा M31 में आपको Snapdragon 665 मिलेगा अब ये पता नहीं कभी लौच होगा टाइम हो सकता है जबकि रियल में तो अभी ही दे रहा है और इसमें देखिंग आपको 48 मेगापिसल का प्राइमरी कैमरा और ट्रिपल कैमरा इसमें मिल रहा है और M41 में दोस्तों Exynos 9630 ये बहुत ही पाउफुल प्रोसेसर है 9610 का सकसेसर होगा और यहाँ पर 64 मेगापिसल प्राइमरी और इसमें भी ट्रिपल कैमरा है मतलब बहुत ही अगर आप existing phone से compare करते तो बहुत ही major improvement है बसे मुझे सुन के अच्छा लग रहा है लेकिन price की मामले में दोस्तों हमें थोरा सा सतरक रहना पड़ेगा वैसे यह सुन कि आपकी कानों को अच्छा लगा बाकि आपकी क्या खयाल है आप मुझे कमेट करके बता सकते हैं क्या आप को ही बता कि वर्ल्ड का सबसे पहला fingerprint scanner वाला smartphone कौन सा था वो था 2011 में launch हुआ Motorola का Aittrex यह जो smartphone था पहली बार दोस्तों वर्ल्ड में fingerprint scanner क साथ में आया था तो आज की देंवे हुआ था इसकी दोस्ते पहुंद इमित करते हैं आपको आज की दिउस पसंद आगई किया अगर अगर आपको पशन आ तो अब्स विडियो को लाइक कर एक मैसे आपनों के लिए डेली टनी टेक नाता रहूंगा आपनों को ऐसे ही अप keep smiling